इस्टूडेंस question number one में हम blanks fill करेंगे तो पहले एपार्ट में देखें in 49,852,610 the place value of the digit 8 is इस पूरे नमबर में हम देखेंगे 8 की place value क्या है पहले इस नमबर के right side में देखें इस zero की place है once इसकी tens, इसकी hundred thousand, ten thousand और 8 की क्या है? hundred thousand तो इसकी place value होगी hundred thousand पहले हम eight लिखेंगे, उसकी आगे जितने digits हैं उतनी हम zero लोगा देंगे, one, two, three, four, five eight क्या के five zero आजाएंगे इस blank में eight, one, two, three, four, five ये eight hundred thousand बान गया अब ये बी पार्ट में देखें ये एक नमबर को expanded form में लिखा हो है इन सबको अगर हम plus कर देंगे तो वो इसका नमबर आ जाएगा इस blank में इनको हम direct plus करेंगे तो answer आएगा five two zero zero four five nine ये हम यहां लिख देंगे five two zero zero four five nine अगर इनको vertically form में plus करेंगे तो फिर भी यही answer आएगा अब ये C पार्ट में देखें insert space to express ये नमबर in international number system इस नमबर को हम space के साथ लिखेंगे international number system में international number system में तीन तीन डिजिट के बाद space आती है तो इस पूरे number के पहले right side में जो तीन डिजिट होंगे उनके बाद space आएगी one two three यहां space आएगी two और five के दर्मियान में अब इसके आगे फिर तीन डिजिट के बाद space आएगी one two three यहां आएगी five और eight के दर्मियान में अब इसमें पहले हम लिखेंगे seven hundred twenty five यहां पर seven hundred twenty five फिर space देंगे अब इसके बाद लिखेंगे eight hundred ninety five यहां पर eight hundred ninety five फिर space देंगे अब एंट पर लिख देंगे two hundred thirteen two one three अब इस पार्ट में देखें the predecessor of eight million one thousand one is इसमें यह predecessor का मतलब है कि इस नंबर का जो previous नंबर है यानि कि इस नंबर से जो पहले नंबर आएगा वो हम लिखेंगे इस blank में अगर हम इस पूरे नंबर से one minus का देंगे तो वो इसका previous नंबर आजाएगा इस से पहला नंबर वो हम यहां लिख देंगे अब इस पूरे नंबर से one minus करेंगे तो आंसर आजाएगा eight million one thousand है इस one की जगा zero आजाएगा यहां हम लिख देंगे जी यह predecessor आगया इस नंबर का अब यह last part में देखिए the successor of two million three hundred sixteen thousand nine hundred ninety nine is इसमें यह successor का मतलब है कि इसका next नंबर है इसके आगे जो नंबर आएगा वो हम लिख देंगे इस blank में इस पूरे नंबर में अगर हम one plus करेंगे तो वो इसका successor आजाएगा वो हम यहां लिखेंगे इस नंबर में यह one plus किया तो यह successor आगया two million three hundred seventeen thousand अलाभेस